आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Network Layer के बारे में। जैसे कि हमको पता है कि TCP/IP stack में चार लेयर्स होते हैं, application layer, transport layer, network layer और फिजिकल लेयर। एप्लीकेशन लेयर में जो प्रोटोकॉल्स होते हैं जैसे कि H T T P, S S H, S M T P, I map, ये यूजर्स को हेल्प करते हैं डिफरेंट टास्क करने के लिए। जैसे कि H T T P web browsing या रेस्ट ए पी आईज के लिए यूज होता है, S M T P, I map, POP, ये सब ईमेल्स के लिए यूज होते हैं। तो इनका एक फिक्स्ड स्ट्रक्चर होता है मैसेजिंग का, और ये इन मैसेजेस को लेते हैं, फिर उनको एनकैप्सुलेट करके फिर ट्रांसपोर्ट लेयर को दे देते हैं। यहाँ पे जो एड्रेसेस यूज होते हैं उन एड्रेसेस को हम यू आर आईज बोलते हैं, जैसे कि हमको पहले से पता है पहले के वीडियो से। फिर नीचे आते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर में। ट्रांसपोर्ट लेयर में जो काम होता है वो है प्रोसेस टू प्रोसेस कम्युनिकेशन। वो प्रोसेसेस कहीं पे भी हो सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। वो प्रोसेसेस अपने सेम कंप्यूटर में हो सकते हैं, वो प्रोसेसेस अलग-अलग कंप्यूटर्स में, इंटरनेट में कहीं पे भी हो सकते हैं, लेकिन उन दो प्रोसेसेस के बीच में अगर आपको कम्युनिकेशन करवाना है तो आपको ट्रांसपोर्ट लेयर की जरूरत पड़ेगी। और उसमें जो आइडेंटिफायर यूज होता है दो अलग-अलग प्रोसेसेस को डिफरेंशिएट करने के लिए, उनको हम पोर्ट्स बोलते हैं, जो कि है 16 बिट के अनसाइंड क्वांटिटीज। उसके नीचे आते हैं, उसके नीचे आ गया आपका Network Layer. Network Layer में होस्ट टू होस्ट कम्युनिकेशन होता है। हम एक होस्ट यानी कि एक कंप्यूटर जो भी है, आईओटी डिवाइस हो, मोबाइल फोन हो, लैपटॉप, डेस्कटॉप, सर्वर जो भी हो, उनको एक या एक से ज्यादा IP address दे सकते हैं जो कि उन होस्ट्स का आइडेंटिटी है। और उस Network Layer को यूज करके हम होस्ट टू होस्ट कम्युनिकेशन कर सकते हैं। कोई भी पैकेट को भेज सकते हैं कि देखो ये पैकेट ये होस्ट के पास जाना चाहिए, वहां पे जाने के बाद फिर कौन से प्रोसेस के पास गया, कौन से एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल पे गया, वो उस होस्ट पे डिपेंड करता है। पहले उस होस्ट तक तो जाके ये पैकेट पहुंच जाए, तो उसके लिए हम IP Addresses use करते हैं Network Layer में। फिर आ गया उसके नीचे फिजिकल लेयर यानी कि लिंक लेयर, जहां पे कि नोड टू नोड कम्युनिकेशन होता है। हम यहां पे बैठे हैं, हमको पैकेट पहले कहीं तो भेजना पड़ेगा, अरे एक जगह पे तो जाए, उसके बाद कहीं और जाएगा, तो वो जो नेक्स्ट हॉप को जाएगा, यानी कि मेरे, अ, टैबलेट से या कंप्यूटर से वो मेरे घर के राउटर तक जाएगा, तो वो कौन से लिंक पे जाएगा, वायरलेसली जाएगा। कोई कोई लोग तार लगाते हैं, इथरनेट या लैन वायर लगाते हैं, तो वो जो ट्रांसमिशन होता है उसके लिए फिजिकल लेयर की जरूरत पड़ती है। वो नोड टू नोड, एक नोड जो दूसरे नोड के साथ कनेक्टेड है इमीडिएटली, उसके साथ कैसे बात करेगा, वो फिजिकल लेयर यूज करके बात करेगा। और वो करने के लिए हमको हार्डवेयर एड्रेसेस यानी कि मैक एड्रेसेस की जरूरत पड़ती है।
तो अभी हम ध्यान देते हैं IP Addresses के ऊपर। IP Addresses दो किस्म के होते हैं। एक आपका हो गया IP version 4, internet protocol version 4, और एक हो गया इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6। ये दो वर्जन्स हैं जो कि अभी आईपी, जो जो प्रोटोकॉल है उसका वो चलता है अभी। IPv4 बहुत कॉमन है, IPv6 अभी नया आया है, लेकिन काफी साल हो गए, लेकिन उसका, उसका जो अडॉप्शन है वो इतना ज्यादा अभी हुआ नहीं है, क्योंकि बहुत सारे इक्विपमेंट, बहुत सारे सॉफ्टवेयर को चेंज करना पड़ेगा उसको काम करवाने के लिए। अच्छा, ये दो दो आईपी के वर्जन्स क्यों हैं? एक मेजर कारण ये है कि IPv4 के जो एड्रेसेस होते हैं उनमें 32 बिट्स होता है, और 32 बिट्स को लेके आप 2 to the power 32 addresses ही बना सकते हैं, और इसका जो वैल्यू निकल के आता है वो लगभग 4 बिलियन के आसपास आता है। हमारे दुनिया में कुछ 8 बिलियन के आसपास अभी लोग हैं और सबके पास मल्टीपल डिवाइसेस हैं। उसको छोड़ के फिर इतने सारे कंप्यूटर्स आपके वर्क स्पेस पे, सर्वर्स, ये वो आईओटी डिवाइसेस, बहुत सबको एक एक आईपी एड्रेस चाहिए। तो 4 बिलियन IPv4 addresses काफी नहीं पड़ने वाले, इसीलिए हम IPv6 को हमने इन्वेंट किया और उसमें 128 बिट्स के एड्रेसेस होते हैं। इसके बारे में हम ज्यादा अभी बात नहीं करेंगे, हम अभी फोकस करेंगे IPv4 के ऊपर, जिनके एड्रेसेस 32 बिट्स के होते हैं और उनको लेके हम 2 to the power 32 maximum number of addresses बना सकते हैं। आपने शायद पहले देखा होगा एक आईपी एड्रेस को हम ऐसे लिख सकते हैं A dot B dot C dot D, और ये ए बी सी डी ज्यादातर डेसिमल में लिखा जाता है। और ये जो ए हो गया वो डेसिमल में लिखो कैसे भी लिखो, लेकिन वो होता है 8 बिट्स, यानी कि एक ऑक्टेट, और ऐसे करके बी सी डी सब 8 8 बिट्स के होते हैं। सबको जोड़ने के बाद आपका 32 बिट्स हो जाता है। एक ऑक्टेट को अगर आप हेक्साडेसिमल में लिखोगे तो उसको आप ऐसे दो हेक्साडेसिमल सिंबल्स करके लिखोगे, क्योंकि एक हेक्साडेसिमल सिंबल हमेशा 4 बिट्स का होता है। तो ये हो गया 8 बिट, यहाँ पे 8 8 8, वो भी 32 हो गया। तो उसको अगर आप एक साथ जोड़ के लिखोगे तो 0x लिखोगे ताकि रीडर को पता चले कि ये हेक्साडेसिमल है। उसके बाद फिर ये X Y P Q R S U V को जोड़ के आप कोई भी IPv4 address को हेक्साडेसिमल में लिख सकते हो। चलिए यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल आईपी एड्रेस लिया है 17 18 145, जो कि क्लियरली डेसिमल में है। यहाँ पे ये ऑक्टल में नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे 8 है, ऑक्टल में 8 नहीं होता, और ये हेक्साडेसिमल में जरूर हो सकता है लेकिन 0x हमने लगाया नहीं, तो ये आप मान लो डेसिमल में है। इसको मैंने एक एक करके बाइनरी में कन्वर्ट किया। ये 17 को लेके यहाँ पे बाइनरी में कन्वर्ट किया, ये 18 का बाइनरी है, ये 100 का बाइनरी है और ये 45 का बाइनरी है। ये जो लाइन है इसको आपको लिखना नहीं है, ये डॉटेड, ये बस मैंने आपको समझाने के लिए बीच में डिवीजन करने के लिए डाल दिया।
इसको अगर हम हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे, ये हो गया वन वन, ये हो गया वन टू, ये हो गया सिक्स फोर और ये हो गया टू डी। सबको जोड़ने के बाद ये जो IP एड्रेस यहाँ पे है इसका ये हो गया हेक्साडेसिमल नोटेशन। अच्छा, अगर हम किसी के पास अगर एक कंपनी है और उनको हम बहुत सारे IP Addresses देना चाहते हैं, मतलब बहुत सारे तो आईपी एड्रेस चाहिए, एक आईपी एड्रेस से तो कोई बड़ा सा कंपनी नहीं चल सकता, चलो छोटा सा कंपनी एक सर्वर है चला सकता है, लेकिन अगर उनको चाहिए मान लीजिए पाँच हजार IP Addresses, तो कैसे दें? मान लीजिए ये seventeen, eighteen, hundred, forty five एक आईपी एड्रेस है और हंड्रेड, ट्वेंटी, फिफ्टी, सिक्सटी ये एक आईपी एड्रेस है। ये तो पूरा अलग लग रहा है, इसका कोई भी देखिए पैटर्न इसके साथ मैच नहीं कर रहा। ये सेवनटीन से शुरू हो रहा है, ये हंड्रेड से शुरू हो रहा है, ऐसे करके क्या रैंडमली आईपी एड्रेस हम दे दें? आप अगर हाँ बोलोगे तो एक बार सोच के देखो, कॉलोनी में पाँच घर हैं, सबके पिन कोड्स के अलग अलग होते हैं, फिर जो जो पोस्ट पर्सन है वो फिर चिट्ठी कैसे देगा? उसको तो राउटिंग करने में उसका पूरा दिमाग खराब हो जाएगा कि ये जो पिन कोड है उसको पूरा बड़ा बड़ा टेबल देखना पड़ेगा कि क्या पता यार ये जो पिन कोड है ये कहीं पे भी हो सकता है, ये ये इस कॉलोनी में ये पिन कोड है, दूसरा चिट्ठी उस कॉलोनी में जा रहा है, सेम गली सेम सड़क पे जाऊँगा, लेकिन ये पिन कोड इसका पूरा अलग है, तो उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में बहुत मुश्किल पड़ जाएगा। तो आईपी एड्रेसिंग में भी हम क्या करते हैं, जो आईपी एड्रेस है 32 बिट का, ये हो गया आपका 32 बिट्स, इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। जो लेफ्ट वाला पार्ट है यहाँ पे हमने बीच में एक डिवाइडर लगा दिया, ये डिवाइडर कहीं पे भी हो सकता है, कोई भी बिट पोजीशन पे हो सकता है। तो जो लेफ्ट वाला पोर्शन है उसको हम नेटवर्क आईडी बोलते हैं। ये एक पर्टिकुलर नेटवर्क को आइडेंटिफाई करता है। एक बार वो नेटवर्क आइडेंटिफाई हो गया, जैसे कि पिन कोड आइडेंटिफाई हो गया, फिर कॉलोनी में कौन सा घर है वो आइडेंटिफाई होता है ये होस्ट आईडी को लेके, जो कि एक होस्ट को आइडेंटिफाई करता है एक पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर। तो पहले हम लेफ्ट वाले साइड को यूज करके नेटवर्क को फिक्स करते हैं और एक बार वो नेटवर्क फिक्स हो जाता है फिर हम ये रिमेनिंग जो 32 में से जो बच गया नेटवर्क बिट्स कटने के बाद जो, जो होस्ट के जो बिट्स बच गए उसको लेके हम फिर होस्ट को डिसाइड करते हैं कि इस नेटवर्क के अंदर होस्ट कौन सा है। तो चलिए एक एग्जांपल देता हूं। ये पूरा का पूरा 32 बिट्स का हो गया। अगर 10 बिट्स मेरे नेटवर्क के लिए चले गए, मतलब मैं कितने नेटवर्क्स बना सकता हूं? मैं बोलता हूं कि मेरे ये एड्रेसिंग स्कीम में 10 बिट्स लेफ्ट साइड से नेटवर्क के लिए हमने रिजर्व कर लिया। तो आप क्लियरली देख सकते हैं अगर 10 बिट्स नेटवर्क के लिए रिजर्व है, मतलब हम 2 to the power 10 networks बना सकते हैं। ठीक है, 1024 नेटवर्क्स आर पॉसिबल. चलो अगर मैंने एक नेटवर्क डिसाइड कर लिया, कोई भी 10 बिट्स मैंने दे दिया, ये तुम्हारा नेटवर्क आईडी है, ये तुम्हारा पिन कोड है, तो उसके उस पिन कोड के अंदर कितने घर हो सकते हैं, नहीं तो उस नेटवर्क आईडी के अंदर कितने होस्ट्स हो सकते हैं, ये हमको कैसे पता चलेगा? थर्टी टू बिट्स में से हमने 10 बिट्स नेटवर्क के लिए ले लिया और उसको भी हमने फिक्स कर दिया कि चलो ये पर्टिकुलर सेट ऑफ बिट्स जो है ये तुम्हारा नेटवर्क आईडी है।
तो 32 में से हमने फिर 22 बिट्स हम बचा पाए होस्ट के लिए, क्योंकि 32 माइनस टेन is 22 और 22 बिट्स को लेके हम एक पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर 2 टू द पावर 22, ये बिट्स नहीं होगा, यहाँ पे मैं इसको एड्रेसेस लिख देता हूं, इतने एड्रेसेस बन सकते हैं वो एक पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर, मतलब इतने नेटवर्क्स पॉसिबल है टू टू the power ten. और एक नेटवर्क को फिक्स करने के बाद, वो बहुत जरूरी है, एक नेटवर्क को हमको फिक्स करना है, उसके बाद उस नेटवर्क के अंदर हम two to the power twenty two different addresses बना सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं दो स्कीम्स जो हैं जिनको यूज करके हम एड्रेसेस को डिवाइड करते हैं डिफरेंट एंटिटीज को। तो एक हो गया क्लासफुल, दूसरा हो गया क्लास लेस। ये क्लासफुल जो सिस्टम है ये थोड़ा सा पुराना सिस्टम है, इसको पहले यूज करते थे और इसमें बहुत सारे खामियां हैं, बहुत सारे डेफिशिएंसीज हैं जो कि हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि क्लास लेस की जरूरत क्यों पड़ती है। चलिए क्लासफुल में हम पूरा जो I P V four address का जो पूरा स्पेस है, जो two to the power thirty two addresses है, उनको हम पांच क्लासेस में डिवाइड करते हैं, class A, B, C, D, E. Class A में क्या होता है, eight bits are used for the network part, जिसमें कि जो पहला बिट है उसको हम हमेशा जीरो पे फिक्स्ड रखते हैं। आठ बिट में से अगर एक बिट फिक्स हो गया तो बस हम सेवन बिट्स को चेंज कर सकते हैं नेटवर्क आईडीज जनरेट करने के लिए। तो इसमें two to the power seven networks possible है क्योंकि सेवन बिट्स को हम चेंज कर सकते हैं, और वो जो बाएं के जो आठ बिट्स हैं यहाँ पे, ये फिक्स हो जाने के बाद जीरो को इंक्लूड करके उसके बाद ट्वेंटी फोर बिट्स बच जाते हैं होस्ट्स के लिए। तो एक नेटवर्क को फिक्स करने के बाद हम उस नेटवर्क में two to the power twenty four host को रख सकते हैं, मतलब उतने एड्रेसेस हम उसके अंदर बना सकते हैं। क्लास बी में क्या होता है, हम नेटवर्क वाले पोर्शन को थोड़ा सा और चौड़ा करते हैं ताकि ज्यादा नेटवर्क्स बना सके। तो उसके लिए हम पहले दो बिट्स को हम वन जीरो फिक्स करते हैं ताकि क्लास ए और बी में कोई ओवरलैप ना आए। कोई भी एड्रेस अगर क्लास ए में जो कि जीरो से स्टार्ट होगा ही होगा रूल के हिसाब से, वो कभी भी देखिए क्लास बी के अंदर आ ही नहीं सकता, क्योंकि क्लास बी में पक्का शुरू होना है एड्रेस को वन जीरो से, तो ये ए के साथ कभी क्लास या ओवरलैप नहीं कर सकता। इसीलिए हमने ये जो फिक्स्ड प्रीफिक्स एक्स को लगाया हुआ है, जो प्रीफिक्स होते हैं उनको हमने लगाया हुआ है। ये वन जीरो हो गया इसका प्रीफिक्स जो कि क्लास बी को आइडेंटिफाई करेगा, ये उसका आइडेंटिटी है। और जो सिक्सटीन बिट्स जो, जो थे नेटवर्क वाले पार्ट से, उसे फोर्टीन बिट्स बच गए जिनको कि हम चेंज कर सकते हैं। इनको हम चेंज करके two to the power fourteen जो होते हैं उतने हम नेटवर्क्स बना सकते हैं।
तो एक बार ये एक नेटवर्क हमने बना दिया, टू टू the power 14 में से एक नेटवर्क हमने फिक्स कर दिया, उस नेटवर्क के अंदर हम बाकी के जो 16 बिट्स बच गए 32 बिट्स में से, उनको यूज करके एक टू टू the power 16 वाले साइज का नेटवर्क बना सकते हैं। मतलब लगभग हमारे पास two to the power 16 addresses हैं, तो उतने होस्ट्स होंगे उस पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर। आप देखिए कि क्लास बी नेटवर्क जो होते हैं वो क्लास ए के नेटवर्क से छोटे होते हैं, क्योंकि एक क्लास ए के नेटवर्क के अंदर हमारे पास two to the power 24 addresses हैं, लेकिन एक क्लास बी के नेटवर्क के अंदर हमारे पास two to the power 16 addresses है। Two to the power 16 two to the power 24 से काफी छोटा होता है। चलिए अभी क्लास सी एड्रेसेस को देखते हैं। इनमें हम 24 बिट्स को यूज करते हैं नेटवर्क वाले पोर्शन के लिए। उनमें से जो पहले के जो तीन बिट्स हैं वो फिक्स्ड होते हैं, ताकि क्लास सी के एड्रेसेस क्लास बी से ओवरलैप ना करें, नहीं करें, क्योंकि यहाँ पे पहले के तीन बिट्स 1 1 0 है और यहाँ पे 1 0 है, तो कोई क्लास सी और बी का एड्रेस एक दूसरे के साथ ओवरलैप नहीं कर सकता, ए के साथ भी नहीं कर सकता। ए बी सी सारे डिस्टिंक्ट स्पेसेस बन जाते हैं। तो क्लास सी में 24 बिट्स हैं नेटवर्क वाले पोर्शन में, और 21 बिट्स को ही हम चेंज कर सकते हैं। तो 21 बिट्स को यूज करके हम 2 टू the power 21 अलग-अलग नेटवर्क्स बना सकते हैं। और एक बार हमने एक नेटवर्क को फिक्स कर लिया, उसके बाद उस नेटवर्क के अंदर हम जो रिमेनिंग 8 बिट्स हो गए 32 बिट्स में से, उतने साइज का एक नेटवर्क बना सकते हैं। मतलब टू टू the power eight का उतने एड्रेसेस उस नेटवर्क के अंदर हो सकते हैं। यहाँ पे काफी क्लियर है कि कोई भी क्लास सी का नेटवर्क क्लास बी और ए के नेटवर्क से छोटा होता है, क्योंकि only 8 bits are available to form the host addresses inside a particular network. चलिए क्लास डी इनको मल्टीकास्ट एड्रेसेस बोलते हैं और क्लास ई इनको रिजर्व एड्रेसेस बोलते हैं। ये 1110 से शुरू होते हैं और क्लास ई 111 से शुरू होता, 1111, चार वन से शुरू होता है। इसको देख के आप पता लगा सकते हैं कि ये क्लास डी या क्लास ई एड्रेस है। इनके बारे में हम ज्यादा अभी डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन हम क्लास ए बी सी के बारे में आगे जाके शायद डिस्कशन जारी रखेंगे। तो कोई भी एक क्लास या नेटवर्क का जो नेटवर्क वाला पोर्शन है वो एक ऑक्टेट हो गया पूरा, क्योंकि उसके लिए हम 8 बिट्स यूज कर रहे हैं, तो उसका रेंज कहां से कहां तक जा सकता है, वो सबसे मिनिमम क्या हो सकता है, ये सारे बिट्स यहां पे जीरो हो सकते हैं, तो वो जीरो हो गया। नहीं तो क्या हो सकता है, ये सबसे लेफ्ट मोस्ट बिट जो उसको तो हमको जीरो रखना ही है, बाकी के सात बिट्स को हम सारे के सारे वन कर सकते हैं, वो उसका मैक्सिमम वैल्यू हो गया। और उसका जो वैल्यू है zero followed by seven ones, अगर आप वो आठ बिट्स को लेके डेसिमल में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे तो आपको 127 मिल जाएगा। जो नेटवर्क आईडीज है वो जीरो से लेके 127 तक हो सकते हैं। जो बाकी का जो, जो बिट्स बच गए, जो ऑक्टेट्स हैं, ऑक्टेट मतलब जो A dot B dot C dot D का जो ए वाला पोर्शन है वो ए एक ऑक्टेट हो गया और वो जीरो से 127 तक चला गया। जो बी सी डी है वो आप सारे के सारे जीरो से लेके सारे के सारे 255, 255, 255 तक चेंज करके आप एक पर्टिकुलर नेटवर्क के सारे के सारे होस्ट्स बना सकते हो। वो हो गए ये 24 बिट्स। क्लास बी में क्या हो रहा है, हमने 16 बिट्स ले लिया था नेटवर्क वाले पोर्शन के लिए, तो उसको अगर हम देखें तो सबसे जो मिनिमम वैल्यू होगा वो क्या होगा, वन जीरो। मैं यहां पे लिख देता हूं, सबसे जो मिनिमम वैल्यू क्लास बी का क्या होगा, वो होगा वन जीरो, फिर ये तो फिक्स्ड है लेफ्ट में, फिर हो गया यहाँ पे मैं लिख देता हूं सिक्स जीरोस होंगे, ठीक है, ये पहले वाला ऑक्टेट में, फिर उसके बाद फिर एट जीरोस होंगे, है ना। तो ये हो गया सबसे मिनिमम वैल्यू नेटवर्क वाले पोर्शन का। मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, वो वन जीरो सेम रहेगा, लेकिन उसमें सिक्स वंस होंगे और फिर एट वंस होंगे, ठीक है। ये जो वैल्यू है ये है दो ऑक्टेट, यहां से यहां तक आठ बिट हो गए, ये आठ बिट, और फिर यहां से यहां तक आठ बिट, यहां से यहां तक आठ बिट, तो ये दो ऑक्टेट हो गए। तो इसको मैं यहाँ पे 128 जीरो करके लिखा ये वाले वैल्यू को, और 191 255 मैंने ये वाले वैल्यू को कन्वर्ट करके यहाँ पे लिखा हुआ है। ये जो है ये क्लास बी का नेटवर्क आईडी का रेंज है। Once you fix a network, एक बार आपने एक नेटवर्क को फिक्स कर लिया, उसका आईडी आपने दे दिया, उसके बाद आपके पास 16 बिट्स बचते हैं होस्ट डिसाइड करने के लिए। वो फिर दो ऑक्टेट लेंगे राइट साइड में, और वो 0.0 से लेके 255.255 तक वेरी कर सकते हैं। क्लास सी में हमने 24 बिट्स लिया है नेटवर्क वाले पोर्शन के लिए, जिसमें कि पहले के तीन बिट्स 110 हैं। तो जैसे कि मैंने क्लास बी का लॉजिक यहाँ पे लगाया था, सेम लॉजिक अगर आप करोगे, थोड़ा सा पॉज करके इसको एक्सरसाइज कर लो अपने पेन और पेपर में, तो जो मिनिमम एड्रेस है वो 19200 निकल के आएगा, जो मैक्सिमम एड्रेस है वो 223, 255, 255 निकल के आएगा। Once you fix the network part, then you can make 256 addresses in that particular network, because only 8 bits are available for creating hosts in a particular class C network. अच्छा, आ, किसी को अगर मान लीजिए बस पांच लाख फाइव हंड्रेड थाउजेंड एड्रेसेस चाहिए, तो हम उनको कौन से क्लास का एक आईपी का चंक पूरा दे सकते हैं? मान लीजिए हमने उनको क्लास ए का एक चंक दे दिया। एक क्लास ए नेटवर्क का साइज होता है two to the power twenty four bits, यानी कि 16 मिलियन के आसपास होस्ट या एड्रेसेस उसमें हो सकते हैं, लेकिन इनको तो बस पांच लाख चाहिए, है ना। 16 मिलियन तो बहुत ज्यादा हो गया, 16 मिलियन तो कुछ 1.6 करोड़ के आसपास आ रहा है। हाँ, तो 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 क्लास ए का जो चंक है वो तो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया उसके लिए। तो चलो क्लास बी का नहीं तो एक दे देते हैं, क्योंकि क्लास ए में तो वेस्टेज हो जाएगा बहुत सारा। पाँच लाख लेने के बाद तो कुछ एक डेढ़ करोड़ के आसपास एड्रेसेस बच जाते हैं जो कि वेस्ट हो गया और किसी को दे नहीं सकते वो। फिर क्लास बी का देते हैं, चलो क्लास बी के एक नेटवर्क में हो सकता है two to the power sixteen bits, two to the power sixteen का जो, जो, जो होस्ट का जो स्पेस है उतने हम एड्रेसेस बना सकते हैं सिक्सटीन बिट्स से। तो वो हो गया अराउंड सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास। तो वो तो पाँच लाख के लिए काफी नहीं आएगा, तो वो तो कम पड़ गया। तो हमको चाहिए ए और बी के बीच में कोई एक डिवीजन नेटवर्क और होस्ट वाले पोर्शन का, लेकिन ये क्लास फुल में वो अलाउड नहीं है, है ना, वो अलाउड नहीं है। तो देखते हैं क्या है इसके बारे में, तो डिटेल में इसको स्टडी करते हैं। तो हम थोड़ा सा एक C I D R classless inter domain routing वाला नोटेशन स्टडी करते हैं, जिसमें कि कोई भी आप एड्रेस लिख रहे हो, हाँ, जैसे कि ए बी सी डी का एड्रेस आपने लिखा तो आपने स्लैश एन करके एक एन का वैल्यू राइट साइड में जोड़ दिया। वो एन का मतलब क्या है इसको याद रखें और समझें भी। वो हो गया number of bits in the network ID. Network ID बाएँ तरफ से आपने कितने बिट्स रिजर्व करके रखा हुआ है नेटवर्क वाले पोर्शन के लिए, नेटवर्क आईडी के लिए कितने बिट्स आपने फिक्स कर दिया, वो हो गया एन का वैल्यू। तो हम बोल सकते हैं, हमको पता है कि क्लास ए एड्रेसेस में आठ बिट्स हम बाएँ तरफ से नेटवर्क के लिए रिजर्व रखते हैं और 24 बिट्स हम होस्ट्स के लिए रखते हैं, क्योंकि 32 माइनस एट is 24। तो हम बोल सकते हैं कि all class A addresses are slash eight, है ना, उनका एन का वैल्यू आठ है और बी का 16 है और सी का 24 है। आप वीडियो को थोड़ा पीछे लेके, नहीं तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूं। देखिए क्लास ए में हमने आठ बिट रखा हुआ है नेटवर्क वाले पार्ट के लिए, 16 बिट्स क्लास बी में और सी में 24 बिट्स नेटवर्क वाले पोर्शन के लिए रखा हुआ है। तो इसीलिए class A address slash eight होते हैं, क्लास बी स्लैश सिक्सटीन होते हैं और class C slash twenty four होते हैं। लेकिन हमको क्लास ए का एक एड्रेस या क्लास बी का एक एड्रेस देने से, एक नेटवर्क देने से हमको नहीं होगा। क्लास ए बहुत बड़ा पड़ जाएगा और क्लास बी बहुत छोटा पड़ जाएगा। तो क्या करें फिर? चलिए मैं यहाँ पे आपको सी I D R जो क्लासलेस जो, जो एड्रेस अलॉटमेंट होता है उसके बारे में अभी आपको इंट्रोडक्शन देता हूं। चलिए एक स्लैश टेन नेटवर्क को हम यहाँ पे फोकस करते हैं। ये स्लैश टेन नेटवर्क है। अच्छा, स्लैश टेन तो कभी भी A B C D E इनमें से कुछ हो नहीं सकता, तो ये पक्का क्लास लेस हो गया, ये क्लास फुल तो है नहीं, क्योंकि ये slash eight slash sixteen slash twenty four इनको मानता नहीं है, ये स्लैश टेन बन गया है।
अच्छा स्लैश टेन का मतलब क्या है? इसमें एन का वैल्यू टेन है मतलब ten bits are used for the network part और उन टेन बिट्स को यूज़ करके हम कितने नेटवर्क्स बना सकते हैं? Two to the power ten networks बना सकते हैं। और उनमें से अगर एक नेटवर्क को हम फिक्स कर लें, बोले कि चलो तुम्हारा जो नेटवर्क आईडी वाला जो बिट्स है, वो बाइनरी में ये टेन बिट्स है, ये हमने तुमको अलोकेट कर दिया तो उसके बाद उस नेटवर्क के अंदर कितने एड्रेसेस बन सकते हैं? 32 माइनस टेन करना है 32 मैक्सिमम होता है ना IP एड्रेस में 32 बिट्स तो होते ही हैं 10 बिट्स हमने निकाल दिया नेटवर्क के लिए तो 22 बिट्स बच गए एड्रेसेस बनाने के लिए होस्ट्स के लिए। तो क्या हो गया? 22 बिट्स यहाँ पे आ गए तो हम 2 to the power 22 unique addresses बना सकते हैं। अब बोलोगे क्यों? ज्योति 32 बिट्स तो है ना, लेकिन नहीं, उसमें से 10 बिट्स हमने फिक्स कर लिया है। ये एक एग्जाम्पल देखिए, अगर मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल दूँ नेटवर्क आईडी का, जो कि है one one zero zero one one zero zero dot one zero, ये 10 बिट्स हो गया कि नहीं? गिन के देख लो एक बार, ये 10 बिट्स हो गए हैं, तो ये हमने फिक्स कर लिया। इस नेटवर्क के अंदर ये जो बिट्स हैं ये फिक्स्ड रहेंगे, ये चेंज नहीं होने वाले हैं। ये इस नेटवर्क का आइडेंटिटी है, ये एक स्लैश टेन नेटवर्क है और हमने नेटवर्क वाले पार्ट को फिक्स कर लिया, हमने एलोकेट कर दिया है, हमने उसका पिन कोड फिक्स कर दिया उस कॉलोनी का, वो चेंज नहीं होने वाला। तो ये 10 बिट्स चेंज नहीं होंगे, तो चेंज कौन से कौन से होंगे? तो only 22 bits are going to change. तो जो 22 बिट्स चेंज होंगे वही अलग-अलग एड्रेसेस हमको जनरेट करके देंगे। तो 22 बिट्स में यहाँ पे देखिए 22 जीरोस मैंने लिख दिए, ये सबसे मिनिमम वैल्यू हो गया। इनको हम चेंज कराते कराते जो मैक्सिमम वैल्यू पॉसिबल होगा ये होस्ट वाले पार्ट में वो हो गया 22 वंस, ठीक है। तो ये वाला पार्ट फिक्स रहा और ये वाला पार्ट हमारा चेंज होता रहा और हमने सारे जो टू ट्वेंटी टू एड्रेसेस हैं इस particular slash ten classless network के लिए हमने जनरेट कर दिया। आप अगर यह पहले वाले एड्रेस मतलब ये नेटवर्क वाला पार्ट को लो, यहाँ पे 10 बिट्स हो गया और उसके राइट साइड में ये तो ऑक्टेट कंप्लीट होगा, ये वन जीरो, उसके बाद यहाँ पे छह जीरो जोड़ोगे, उसके बाद फिर आठ जीरो और उसके बाद फिर से आठ जीरो, इनको जोड़ने के बाद इसको अगर आप डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो आपको ऐसा कुछ निकल के आएगा। ये हो गया इसका फर्स्ट IP एड्रेस। ये जो नेटवर्क है इसका जो पहला IP एड्रेस है वो ये है और इसको हम नेटवर्क एड्रेस भी बोलते हैं, ये इसका एक स्पेशल नाम है। यहाँ पे और एक चीज मैं भूल गया लिखने के लिए, कोई भी अगर आप IP एड्रेस लिख रहे हो ऐसे, उसके साथ आपको उसका स्लैश का वैल्यू लिखना बहुत जरूरी है, नहीं तो पता नहीं चलता कि उसका नेटवर्क और होस्ट का जो बाउंड्री का जो डिवीजन हुआ है वो कहाँ पे हुआ है, वो पता नहीं चलता। तो ये स्लैश टेन हमने यहाँ पे लगा के ये दिखाया है कि ये एक स्लैश टेन नेटवर्क है।
अच्छा, जो लास्ट आईपी है उसको कैसे निकालेंगे? ये नेटवर्क वाले पार्ट को हम सेम रखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो ऑक्टेट है ये वन जीरो, ये तो उतना वन जीरो रहेगा, लेकिन उसके जो बाकी के छह बिट्स हैं वो सारे वन हो जाएँगे। और फिर यहाँ पे और एक ऑक्टेट में हम सारे वंस लेंगे और यहाँ पे और एक ऑक्टेट में हम सारे वंस लेंगे। ये मैक्सिमम वैल्यू है। और ये जो चीज़ है यहाँ से यहाँ तक, ये जो इसको अगर हम एक साथ जोड़ के डेसिमल में कन्वर्ट करके लिखें तो हमको ये यहाँ पे लास्ट आईपी मिल जाएगा स्लैश टेन करके। और जो लास्ट आईपी है इसका स्पेशल नाम है ब्रॉडकास्ट एड्रेस, ठीक है। नेटवर्क एड्रेस पहले आईपी का नाम होता है, लास्ट आईपी का नाम होता है ये वाला, ठीक है। इसको यूज करके ब्रॉडकास्ट किया जाता है। और जो नेटवर्क एड्रेस है और जो ब्रॉडकास्ट एड्रेस है, इन एड्रेसेस को हम कोई भी एक कंप्यूटर या होस्ट को एलोकेट नहीं करते, ठीक है। तो इसीलिए कोई अगर आपको पूछे कि कितने एड्रेसेस पॉसिबल है स्लैश टेन नेटवर्क में, आप बोलोगे स्लैश टेन नेटवर्क है, उसमें टेन बिट्स है नेटवर्क वाले पार्ट में, तो thirty two minus ten twenty two bits हमको एड्रेस जनरेट करने के लिए मिलता है। तो two to the power twenty two addresses maximum possible है। कोई अगर आपको पूछे कि चलो इस नेटवर्क में होस्ट्स कितने मैक्सिमम पॉसिबल हो सकते हैं, तो आप उनको बोलोगे कि two to the power twenty two minus two. Minus two क्यों? क्योंकि जो नेटवर्क एड्रेस, जो पहला एड्रेस है और जो ब्रॉडकास्ट एड्रेस जो कि लास्ट एड्रेस है इस पर्टिकुलर नेटवर्क का, वो हम कोई भी होस्ट को एलोकेट नहीं कर सकते। तो ये दो एड्रेसेस को काटने के बाद हमारे पास two to the power twenty two minus two maximum number of hosts possible है ये पर्टिकुलर स्लैश टेन नेटवर्क में। यहाँ पे एक एग्जाम्पल एड्रेस मैंने दिया हुआ है और हमको देखना है कि ये जो एड्रेस है ये इस नेटवर्क को बिलोंग करता है क्या। कैसे निकालेंगे? तो ये जो एड्रेस है इसको हम बाइनरी में लिखेंगे और बाइनरी में मैंने 204 को यहाँ पे लिख दिया, 129 को यहाँ पे लिख दिया, 202 को यहाँ पे लिख दिया और 100 को यहाँ पे लिख दिया। ये कोई भी एक होस्ट का एड्रेस हो सकता है, ये एक IP एड्रेस है और ये इस नेटवर्क के अंदर है क्या। ये जो नेटवर्क है यहाँ पे, जो स्लैश टेन नेटवर्क है जिसका कि नेटवर्क आईडी मैंने यहाँ पे लिख दिया है, इसके अंदर ये बिलोंग करता है क्या। तो हमने इसको बाइनरी में लिख दिया। बाइनरी में लिखने के बाद हमको देखना पड़ेगा कि इसका जो नेटवर्क आईडी वाला जो पोर्शन है वो इसके साथ मैच करता है क्या। ये, ये जो यहाँ पे है one one zero zero one one zero zero dot one zero, तो बिल्कुल मैच करता है। यहाँ पे भी है one one zero zero one one zero zero one zero, तो हाँ ये इस नेटवर्क को बिलोंग करता है क्योंकि इसका जो नेटवर्क आईडी है ये हमारे नेटवर्क आईडी के साथ मैच कर गया। लेकिन एक ये तो हमने देख लिया कि चलो हाँ अपने ऐस-, ऐसे ही मतलब पेन पेपर में इसको बाइनरी में कन्वर्ट किया और, अम, जो दसवां वाला पोर्शन है वहाँ पे आपने लाइन लगा दिया, क्योंकि हमको क्वेश्चन में पूछा गया कि ये इस नेटवर्क को बिलोंग करता है, ये तो नेटवर्क स्लैश टेन है हमको पता है, तो हमको पहले के दस बिट्स देखते हैं, वो अगर मैच कर गया तो ये इस, ये जो एड्रेस है वो उस नेटवर्क को बिलोंग करता है, हमको वो पता चल गया। लेकिन एक कंप्यूटर अगर करेगा तो कैसे करेगा, वो क्या करेगा, ये जो IP एड्रेस है इसको यहाँ पे लिखेगा बाइनरी में और एक नेटवर्क मास्क लेगा। ये नेटवर्क मास्क का वैल्यू क्या होता है, जो स्लैश एन है यहाँ पे मान लीजिए वो टेन है तो वो उतने वंस लेगा बाएँ तरफ से और फिर बाकी के सारे बिट्स राइट साइड में जीरो में भर देगा। ठीक है, ये हो गया इस नेटवर्क का मास्क। तो वो एन के वैल्यू के ऊपर डिपेंड ही करता है और किसी के ऊपर डिपेंड नहीं करता, बस एन का जो वैल्यू है उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। तो वो क्या करेगा, ये जो एड्रेस है और ये मास्क है दोनों को बिट वाइज एंड करेगा, एक एक बिट को जो लॉजिकल एंड होता है उसको वो करेगा। वो करने के बाद क्या होगा, आपको नेटवर्क एड्रेस मिल जाएगा। अब लॉजिकली सोच के देखिए ना, एड्रेस हमने ले लिया, फिर लेफ्ट साइड से उतने वंस है नेटवर्क मास्क में, तो उसको अगर एंड करेंगे तो ऊपर अगर यहाँ पे वन है तो नीचे वन आ जाएगा और यहाँ पे जीरो है तो नीचे जीरो आ जाएगा, वो तो एंड का प्रॉपर्टी है। लेकिन ये जो बिट्स यहाँ पे जीरो ले लिया है मास्क में, वो क्या करेगा, ये IP Addresses के जो ये जो सारे बिट्स हैं, आ, ये जो सारे बिट्स हैं इनको वो जीरो में फोर्स कर देगा, है ना। यहाँ से लेके यहाँ तक जो IP एड्रेस में जो बिट्स हैं इनको वो जीरो कर देगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये सारे जीरोस हो गए, लेकिन हमको फर्क नहीं पड़ता, हमको बस नेटवर्क देखना है, हमको नेटवर्क आईडी, नेटवर्क एड्रेस निकालना है, हमको नेटवर्क एड्रेस निकालना है। कैसे निकालेंगे, IP एड्रेस को बाइनरी में लेंगे, उसको बिट वाइज एंड कर देंगे नेटवर्क मास्क के साथ। नेटवर्क मास्क में कितने वंस होते हैं लेफ्ट साइड से, जितने, जितना एन का वैल्यू है, इन दोनों को एंड करने के बाद आपको नेटवर्क एड्रेस यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए, ये जो नेटवर्क एड्रेस है इसको मैंने यहाँ पे बाइनरी सॉरी डेसिमल में कन्वर्ट करके लिख दिया बाइनरी से। ये देखिए, इसका जो वैल्यू है 204 हो गया, इसका वैल्यू ये हो गया और ये सारे के सारे जीरो जीरो हो गए, यहाँ पे जीरो के जीरो हो गए। स्लैश टेन लिखना बहुत जरूरी है ताकि पता चले कि डिवीजन कहाँ पे है। ये हो गया नेटवर्क एड्रेस, ठीक है, ये सेम नेटवर्क है। ऊपर यहाँ पे जो नेटवर्क था ये वाला नेटवर्क देखिए, यहाँ पे जो फर्स्ट एड्रेस था सेम था ना, two zero four one twenty eight zero zero slash ten network address के साथ ये IP एड्रेस से मास्क के साथ एंड करने के बाद सेम नेटवर्क एड्रेस निकल के आ गया। कंप्यूटर ऐसे करेगा, आप भी अगर एग्जाम में करना चाहते हो तो ऐसे कर सकते हो, लेकिन ऐसे देख के पता चल जाता है कि चलो पहले के जो दस बिट्स हैं वो ये है, सेम मैच करता है हमारे साथ, तो ये हमारे नेटवर्क को बिलोंग करता है। हम बाकी के बिट्स को जीरो कर देंगे तो हमको नेटवर्क का एड्रेस मिल जाएगा, और बाकी के बिट्स को वन कर देंगे तो हमको जो लास्ट IP एड्रेस है जो कि ब्रॉडकास्ट IP एड्रेस है वो हमको मिल जाएगा। अच्छा, ब्रॉडकास्ट जो कंप्यूटर कैसे निकालेगा, वो क्या करेगा, एड्रेस को लेगा, आपके IP एड्रेस को लेगा और उसको बिट वाइज और करेगा मास्क के नॉट को। तो मास्क को नॉट अगर करेंगे, जो बिट्स वन थे वो यहाँ पे भी देखिए पहले के दस जीरो हो गए और जो बिट जीरो थे वो सारे वन हो गए। इसको अगर आप IP एड्रेस के साथ अगर बिटवाइज और करोगे तो क्या होगा, जो पहले के 10 बिट्स थे वो तो जीरो के साथ और होके जो है वो आ गए, जीरो जीरो होके आएगा, वन वन होके आएगा। लेकिन जो होस्ट वाला पार्ट जिसको कि हमको सबको वन करना है लास्ट IP address निकालने के लिए, वो ये जो not of mask में यहाँ पे सारे वंस हैं, इसके साथ आप आपको और करोगे, जीरो को वन के साथ और करोगे वन होगा, वन को वन के साथ और करोगे तो वन होगा, तो वो सारा का सारा वन हो जाएगा नीचे, तो वो आपको ब्रॉडकास्ट एड्रेस दे देगा। तो इसको अगर यहाँ पे मैंने डेसिमल में कन्वर्ट करके लिख दिया, ये हो गया आपका ब्रॉडकास्ट एड्रेस। और देखिए ये यहाँ पे ये लास्ट वाला एड्रेस के साथ मैच कर रहा है। चलो अभी हम जल्दी से देख लेते हैं सबनेटिंग का मतलब क्या है। अगर हमको किसी ने एक बड़ा सा नेटवर्क दिया, ठीक है, मान लीजिए ये एक स्लैश सेवनटीन का नेटवर्क हमको दिया और हमको बोला कि इस नेटवर्क को लो और दो अलग-अलग इक्वल साइज के नेटवर्क्स बनाओ, तो हम कैसे इस नेटवर्क को लेंगे जी, जो कि एक नेटवर्क का नेटवर्क एड्रेस है, जो कि इसका फर्स्ट एड्रेस है। इतना देने से हमको एक नेटवर्क का पूरा जो साइज है, आइडेंटिटी है, वो पूरा पता चल जाता है। कोई अगर हमको बोले कि ये जो नेटवर्क लो और इसको यूज करो, मान लीजिए हमारे घर में आ, ऐसे दो बिल्डिंग्स हैं और हमको इतने IP Addresses को लेके दो अलग-अलग सेट में डिवाइड करना है, इक्वली डिवाइड करना है, तो हम कैसे करेंगे? उन नेटवर्क्स का आइडेंटिटी क्या होगा? अलग तो होगा ना, क्योंकि वो भी अलग-अलग नेटवर्क्स बन गए। हाँ, उनके जो एड्रेसेस हैं वो इस नेटवर्क के अंदर रहेगा, ये जो नेटवर्क यहाँ पे है इसके अंदर ही रहना है, ठीक है, बाहर जाने, क्योंकि इतने ही एड्रेसेस हमको मिले दिए गए हैं। लेकिन डिवाइड फिर कैसे हम करें ये नेटवर्क को लेके, वो हम देखते हैं। चलिए, ये जो नेटवर्क हमको ये एड्रेस दिया गया है, इसका जो ब्रॉडकास्ट एड्रेस होगा वो क्या होगा? वो ये होगा। कैसे? ये 17 है, मतलब 17 bits on the left side हमने नेटवर्क आईडी में ले लिया। तो 17 बिट्स के बाद कितने बिट्स बच गए होस्ट आईडी के लिए? वो आपका हो गया 15 बिट्स, because 32 minus 17 is 15। तो वो सारे 15 बिट्स को अगर आप 1 में कन्वर्ट कर लें तो उसके बाद अगर आप उसको डेसिमल में कन्वर्ट करके देखें तो आपको ये वाला वैल्यू मिलेगा। अगर डाउट में हो तो इसको पेपर में एक बार कर लो। तो ये लास्ट एड्रेस हो गया ये बड़े नेटवर्क का, ये हो गया फर्स्ट एड्रेस और ये हो गया ब्रॉडकास्ट एड्रेस यानी कि लास्ट एड्रेस। थोड़ा सा मैथमेटिक्स देखते हैं। अगर नेटवर्क बिट्स अगर आपके 17 है तो होस्ट बिट्स आपके 32 माइनस 17 15 बच जाते हैं।
तो आप कितने एड्रेसेस बना सकते हैं ये एक पर्टिकुलर नेटवर्क में? 15 बिट्स आपके होस्ट के लिए है ना, तो आप एड्रेसेस बना सकते हैं two to the power fifteen. चलिए, कोई अगर एक नेटवर्क है जिसमें कि 18 बिट्स हैं, ये एक स्लैश एटीन नेटवर्क है, ये स्लैश सेवनटीन नेटवर्क था, ये एक स्लैश एटीन नेटवर्क है, इसमें होस्ट बिट्स कितने बच जाते हैं? 32 माइनस एटीन, एक बिट बढ़ गया ना नेटवर्क में, 17 टू 18 हो गया, तो होस्ट में एक बिट कम हो जाएगा क्योंकि सम 32 होना है। और इस नेटवर्क में आप एड्रेसेस बना सकते हैं टू टू the power fourteen. यहां पे ध्यान दीजिए, अगर मैं दो ऐसे नेटवर्क्स को लूं, स्लैश एटीन के दो नेटवर्क्स लूं जिसमें कि two to the power fourteen each उसमें नंबर ऑफ एड्रेसेस बन सकते हैं, उन दोनों को अगर मैं ऐड करूं two to the power fourteen, two to the power fourteen, तो two to the power two to the fourteen हुआ, तो ये फोर्टीन प्लस वन हो गया, ये फिफ्टीन हो गया। मतलब अगर दो स्लैश एटीन के नेटवर्क को लिया जाए और उनको जोड़ा जाए तो तुमको एक स्लैश सेवनटीन का नेटवर्क मिलेगा। इसका अगर हम उल्टा सोचें तो अगर हम एक स्लैश सेवनटीन के नेटवर्क को लें तो हम उससे दो स्लैश एटीन के नेटवर्क्स बना सकते हैं। एक स्लैश एटीन के नेटवर्क को ले, उसमें हमको दो स्लैश नाइनटीन के नेटवर्क मिल सकते हैं। मतलब अगर नेटवर्क वाले पोर्शन में आप अगर बिट्स को बढ़ाओगे तो नेटवर्क का जो साइज है वो छोटा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि होस्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए जो बिट्स हैं वो आपको कम पड़ रहे हैं एक एक करके। ये थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके एक बार सोच लीजिए कि अगर मैं एन के वैल्यू को बढ़ा रहा हूं तो मेरा नेटवर्क का जो साइज है, ईच पर्टिकुलर नेटवर्क में कितने होस्ट हो सकते हैं वो कम हो जाता है। जैसे कि क्लास ए बी सी में हमने देखा था, ए में एट बिट्स यूज होता था तो नेटवर्क काफी बड़ा होता था, सिक्सटीन मिलियन होता था एक एक नेटवर्क में। लेकिन क्लास बी हो गया तो सिक्सटीन बिट्स यूज हो रहा है होस्ट वाले पार्ट में, सॉरी नेटवर्क वाले पार्ट में, तो होस्ट वाले पार्ट में भी सिक्सटीन बिट्स यूज हो रहा है, तो वो बस सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास का नेटवर्क, नेटवर्क आप बना सकते हो। ठीक है, तो मतलब बोलने का यह मतलब था कि when you divide a network into two halves, each subnet, उसको सबनेट बोलते हैं। एक बड़े से नेटवर्क को अगर आप छोटे नेटवर्क्स में डिवाइड करोगे तो वो छोटे छोटे नेटवर्क को हम सबनेट्स बोलते हैं। तो उसका जो एन का वैल्यू होगा वो होगा जो बड़े नेटवर्क का जो एन का वैल्यू है प्लस वन, मतलब सेवनटीन को लोगे अब दो एटीन वाले नेटवर्क्स में डिवाइड करोगे। आप देख लो यहाँ पे ये जो बड़ा सा स्क्वायर है बाहर वाला, ये हो गया आपका इनिशियल नेटवर्क, जो कि सबसे बड़ा नेटवर्क वो हो गया स्लैश सेवनटीन, इसको हम एक्स बोलेंगे इस नेटवर्क को। इसको फिर हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया, ठीक है, ये वाला ये यहां पे डिवाइड किया, देखो ये जो लाइन है ये डिवाइड कर रहा है, ठीक है, एक पार्ट ये वाला है, एक पार्ट ये वाला है, लेफ्ट में राइट में।
लेफ्ट वाले पार्ट जो जो नेटवर्क है वो हो गया एक स्लैश एटीन का नेटवर्क, क्योंकि ये आधा है स्लैश सेवनटीन का, तो उसमें एन का वैल्यू बढ़ गया, होस्ट में एक बिट कम हो गया, होस्ट में एक बिट कम हो गया मतलब नेटवर्क आधा हो गया है। और ये राइट साइड में और एक नेटवर्क स्लैश एटीन का, ये दोनों नेटवर्क को मिला के हमको बड़ा वाला सेवनटीन का नेटवर्क मिलता है। चलो इसको चलो हम ए बोलते हैं, लेफ्ट वाला नेटवर्क को, राइट वाले नेटवर्क को हम बी बोलेंगे। चलो हम जो ए वाला जो नेटवर्क है इसको फिर और दो पार्ट्स में हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, पी और क्यू। क्या हो गया, हमने 18 का नेटवर्क को लिया, उसको फिर से आधा आधा डिवाइड किया, तो ये जो नेटवर्क है ये एक 19 नेटवर्क बन गया, और ये जो नेटवर्क है ये भी एक 19 नेटवर्क बन गया। यहाँ पे मैंने एक ट्री बनाकर दिखा दिया, एक्स को हमने आधा आधा किया ए बी में, ए को फिर आधा आधा किया पी और क्यू में। अगर आपको पूछा जाए कि ये X A B P Q इन सबका आपको नेटवर्क एड्रेस यानी कि पहला एड्रेस और ब्रॉडकास्ट एड्रेस यानी कि लास्ट एड्रेस आपको निकालना है, तो आप कैसे निकालोगे, चलो जल्दी से देखते हैं, और ये देखने के बाद हम वीडियो को खत्म करेंगे। ये x मुझे दिया गया था, ये हो गया 128 19 128 0 स्लैश 17, मतलब 17 बिट्स मेरे हो गए नेटवर्क वाले आईडी में। तो मैं जो 128 को यहाँ पे लिखा, 19 को यहाँ पे लिखा, 128 को यहाँ पे लिखा, 0 को यहाँ पे लिखा और स्लैश सेवनटीन को हमको हमेशा लिखना है ताकि पता चले कि बाउंड्री कहाँ पे है। और मैंने क्या किया, ये पहले के 17 बिट्स को यहाँ पे कांस्टेंट रखा। देखिए मैंने यहाँ पे मार्क कर दिया, ये 17 बिट्स को यहाँ पे हमने कांस्टेंट रखा, इसको हमने चेंज नहीं किया। देखिए ये जो बिट्स हैं ये चेंज नहीं हुए हैं, इनको हमने सेम रखा है क्योंकि ये नेटवर्क का आईडी है, इसको चेंज नहीं करा जाता। लेकिन बाकी के जो 15 बिट्स हैं यहाँ पे, ये और ये, इनको हमने जीरो से लेके सारे वन तक हमने चेंज किए ताकि हमको फर्स्ट और लास्ट एड्रेस मिल जाए। ठीक है, इसको मैंने नीचे यहाँ पे डेसिमल में कन्वर्ट करके लिखा हुआ है एक्स का। अच्छा, ए में क्या हो गया, ये एक स्लैश एटीन नेटवर्क बन गया, मतलब ए के अंदर जो भी एड्रेसेस बनेंगे वो सारे एक्स के एड्रेसेस भी होंगे, उल्टा सही नहीं होगा, उल्टा करेक्ट नहीं होगा, सारे एक्स के एड्रेसेस ए के अंदर नहीं होंगे क्योंकि एक्स के पास बी भी है, लेकिन सारे ए के एड्रेसेस वो एक्स के अंदर होने चाहिए। तो ए को क्या करना है, पहले तो एक्स से उसका नेटवर्क आईडी को इनहेरिट करना है। ठीक है, तो 17 बिट्स है वो ए ने एक्स से ले लिया। देखिए यहाँ पे मैंने फ्रॉम एक्स लिख दिया यहाँ तक, ये 1 तक, लेकिन ए को एक एक्स्ट्रा बिट चाहिए, डिफरेंशिएट कैसे करेगा, ए के एड्रेसेस बी से डिफरेंशिएट कैसे होंगे? दोनों एक्स के अंदर है, लेकिन अगर हम दोनों को वो सेम नेटवर्क आईडी दे दें तो ए के एड्रेसेस बी से डिफरेंशिएट नहीं हो पाएंगे। तो इसीलिए हमने ए को एक एक्स्ट्रा बिट दिया नेटवर्क वाले आईडी के पार्ट में, बोला कि चलो तुम एक एक्स्ट्रा बिट लो ताकि तुम 17 से 18 बन पाओ ना। एक्स्ट्रा बिट हमने नेटवर्क आईडी में दे दिया और होस्ट के पार्ट से एक आईडी हमने, एक बिट हमने कम कर दिया, क्योंकि ये आधा नेटवर्क है, एक बिट कम हो गया, नेटवर्क में एक बिट बढ़ गया। ठीक है, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। तो वो जो एक्स्ट्रा बिट हमने दिया उसको हमने यहां पे जीरो लिया है, उसको भी कांस्टेंट रखना पड़ेगा, वो चेंज नहीं हो सकता, वो नेटवर्क वाले पार्ट में आ गया है अभी। ठीक है, तो 17 बिट्स एक्स से इनहेरिट हुआ, जो एक्स्ट्रा बिट है उसको हमने जीरो पे फिक्स किया, ये हो गया ए का नेटवर्क आईडी। बाकी के जो 14 बिट्स हैं, यहां पे 14 बिट्स है, 15 नहीं है, 14 बिट्स है, नेटवर्क अभी आधा हो गया है। 14 बिट से आप एक आधा नेटवर्क बना सकते हो, 15 बिट में जो नेटवर्क बनेगा उसका आधा नेटवर्क ही 14 बिट से बनेगा। तो इसका हमने पूरे जीरो से लेके पूरे 1 तक हमने चेंज किया और स्लैश एटीन लिख दिया। ठीक है, और इसको मैंने यहां पे डेसिमल में लिख दिया है। देखिए कैसा ए का जो पहला एड्रेस है वो एक्स के पहले एड्रेस से मैच करता है। स्लैश का वैल्यू डिफरेंट है क्योंकि नेटवर्क आईडीज का साइज डिफरेंट है, लेकिन जो पहला एड्रेस IP Address x का है वो ए के साथ मैच करता है। क्यों? क्योंकि ए एक्स के अंदर ही तो है। लेकिन ए का जो लास्ट एड्रेस है वो अभी ये एक्स के बीचों बीच कहीं पे है, ये एक्स के लास्ट एड्रेस से मैच नहीं करेगा क्योंकि बी भी तो आने वाला है ए के बाद। चलो बी को देखते हैं, बी में क्या हो गया, बी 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 के जो भी एड्रेस हैं वो एक्स के अंदर है, तो इसीलिए एक्स से हमने उसका नेटवर्क आईडी फिर से इनहेरिट किया जैसे ए में किया था। देखिए ये 1 तक पूरा हमने उठाया है, लेकिन बी भी एक्स का दूसरा आधा है, तो एक एक्स्ट्रा बिट चाहिए, वो स्लैश एटीन नेटवर्क हो गया, और ये जो 1 यहां पे लिखा है वो, वो एक्स्ट्रा बिट है, और यहां पे वो बिट 1 है ताकि ए के एड्रेस के साथ बी के एड्रेसेस क्लैश या ओवरलैप ना करे। ठीक है, ये आपको अभी समझ में आ गया होगा। ठीक, और जो बाकी के जो 14 बिट्स हैं उसको हम 0 से लेके 1 तक डिवाइड करेंगे। ठीक है, और वो फिर बी का बन गया। ये देखिए ये जो बी का एड्रेस है वो ए का ये वाले एड्रेस का जो नेक्स्ट एड्रेस है, अगर 1 ऐड करोगे, देखो 191255 हो गया, ये फिर 1920 से शुरू हो रहा है। ठीक है, और, और जो बी का जो लास्ट एड्रेस है वो एक्स के लास्ट एड्रेस से मैच करता है, क्योंकि यहां पे देखो ये जो एक्स है हमने इसको ए और बी में इक्वली डिवाइड किया है, तो ये हो गया ए का फर्स्ट एड्रेस, ए का लास्ट एड्रेस, इसके अगले वाला हो गया बी का फर्स्ट एड्रेस, ये हो गया बी का लास्ट एड्रेस। तो ए का फर्स्ट एड्रेस एक्स के फर्स्ट एड्रेस के साथ मैच करेगा, और बी का जो लास्ट एड्रेस है वो एक्स के लास्ट एड्रेस से मैच करेगा। और ए का जो लास्ट एड्रेस है वो एक्स के बीचों बीच कहीं पे आएगा, उसका जो नेक्स्ट एड्रेस होगा वो बी का स्टार्टिंग या फ़र्स्ट एड्रेस होगा। चलो पी क्या है? पी ए का और एक आधा है। तो हम क्या करेंगे? ये एक्स नहीं होगा, ये यहाँ पे ए होगा फ्रॉम ए और यहाँ पे भी ये होगा फ्रॉम ए अच्छा हम क्या करेंगे? पी के जितने भी एड्रेसेस हैं, वो सारे ए के अंदर भी है और ए क्या था? एक स्लैश एटीन नेटवर्क था। तो वहाँ पे हमने, वहाँ से हमने क्या किया? उसका जो नेटवर्क आईडी है, ये वाला पार्ट देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये ये पूरा 18 के 18 बिट्स हमने यहाँ पे ले लिया, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है? ये कांस्टेंट रख लिया। लेकिन आधा कर रहा है मतलब P एक 19 नेटवर्क है, एक एक्स्ट्रा बिट जैसे A को एक एक्स्ट्रा बिट चाहिए था 17 से 18 जब हुआ, अब P 18 से 19 हो रहा है तो ये एक्स्ट्रा बिट ले लिया, इसको हमने ज़ीरो कर लिया, ठीक है, ये पूरा का पूरा 19 हो गया। बाकी के जो तेरह बिट्स उनको हम ज़ीरो से लेके वन तक डिवाइड करेंगे तो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे परम्यूट करेंगे उनको तो हमको फिर P का रेंज मिल जाएगा यहाँ पे। देखिए P का जो पहला एड्रेस है, वो A के पहले एड्रेस से मैच करता है। तो स्लैश नाइनटीन चेंज होगा क्योंकि वो नेटवर्क और होस्ट का डिवीज़न है, लेकिन एड्रेस मैच करता है। और क्यू में क्या हो गया? हमने ए का जो प्रीफिक्स है, उसको हमने यहाँ पे लिया है, क्योंकि ये सारे एड्रेसेस ए के अंदर ही होने हैं। लेकिन जो एक्स्ट्रा बिट है, जो ए का 18 था, क्यू अभी भी 19 है, ठीक है, आधा है ए का, वहाँ पे जो एक्स्ट्रा बिट है वो वन हो गया, ताकि क्यू और पी पी और क्यू के एड्रेसेस ओवरलैप ना हो। यहाँ पे ये ज़ीरो है, देखो, यहाँ पे ये वन है, ओवरलैप हो ही नहीं सकते। और फिर ये सारे के सारे तेरह के तेरह बिट ज़ीरो से लेके वन तक फ़र्स्ट और लास्ट एड्रेस मैंने बना दिया और इसको मैंने यहाँ पे डेसिमल में लिख दिया। देखो क्यू का जो लास्ट एड्रेस है वो ए के लास्ट एड्रेस से मैच कर रहा है और पी का ये जो एड्रेस है उसका एग्जैक्टली जो नेक्स्ट एड्रेस है वो हो गया क्यू का स्टार्टिंग एड्रेस। मतलब पी के लास्ट एड्रेस का जो नेक्स्ट एड्रेस है वो क्यू का स्टार्टिंग एड्रेस यहाँ पे हो गया है। Thank you.